नमस्कार, आपका स्वागत है Raaznama Tv पे। मैं पूनम आपके साथ। बिग बॉस 17 में अंकिता लोखंडे अपने रिलेशनशिप की वजह से चर्चा में बनी रहती हैं। आए दिन उन्हें पति विक्की जैन और सुशांत सिंह राजपूत के बारे में बात करते देखा जाता है। हालिया एपिसोड में अंकिता ने खुलासा किया है कि रिलेशनशिप में उन्हें धोखा मिल चुका है। हालांकि ये धोखा उन्हें किसने और कब दिया, इसका खुलासा उन्होंने नहीं किया। हालिया एपिसोड में आयशा खान को मुनव्वर फारूकी के साथ अपने रिश्ते के बारे में खुलासा करने के बाद रोते हुए देखा गया। आयशा ने मुनव्वर पर कथित तौर पर धोखा देने का आरोप लगाते हुए कहा, इस सब में मेरी क्या गलती थी? मैंने कभी उसके यहाँ किसी के साथ गलत नहीं किया। अगर वो नाजिला सिताशी के साथ रिश्ते में था और उसके साथ चीज़ें जारी रखना चाहता था तो उसे मेरे टच में नहीं आना था। मैं कुछ समझ नहीं पा रही हूँ, इन चीज़ों से मेरा दिल टूट जाता है। मैं सिर्फ उसकी वजह से चुप थी, लेकिन अब और नहीं। अंकिता ने आयशा को शांत कराते हुए कहा कि वो भी इस दर्द से गुजर चुकी हैं। उन्होंने कहा, मैं ये सब समझ सकती हूँ, मैं भी इस दर्द से गुजर चुकी हूँ जिससे आप गुजर रही हैं। मैंने भी ये सब फेस किया है। हालांकि अंकिता ने इससे ज़्यादा कुछ नहीं कहा। उन्होंने नहीं बताया कि उन्हें धोखा कब और किसने दिया था। अंकिता ने शो में कुछ समय पहले अपने और सुशांत के साथ ब्रेकअप के बारे में बात की थी, जिनके साथ वो 3 साल रिलेशनशिप में थी। उन्होंने मुनव्वर से कहा था कि सुशांत रातों रात उनकी ज़िंदगी से गायब हो गए थे। सुशांत ने अंकिता के साथ ब्रेकअप का कोई कारण भी नहीं बताया था। अंकिता ने कहा था उसे सफलता मिल रही थी, इसलिए लोग उसे हेरफेर करने की कोशिश कर रहे थे। फिलहाल अंकिता अपनी शादीशुदा ज़िंदगी में मुश्किल दौर से गुजर रही हैं। बीते गुरुवार के एपिसोड में वो पति विक्की जैन को इस रिश्ते से ब्रेक लेने का सुझाव देती दिखाई दी। इसी के साथ बने Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।